तो राम राम सभी को। आइए आज कड़कड़ाती ठंड में मैंने गर्मा गर्म sabudana ke Bada बनाए हैं और किस तरीके से बनाए हैं ये पूरा प्रोसेस मैंने दिखाया है इसमें। तो आलू उबाल ली हैं और साबूदाना भिगो दिया था, जिसमें धनिया, मिर्चा, लहसुन सब पीस के मैंने मिक्स किया है और ये हरी हरी टमाटर की चटनी बनाई है मैंने, धनिया मिर्चा डाल के, टमाटर डाल के। इसके साथ चटनी के साथ ही अच्छे लगते हैं खाने में। तो ये आलू मैंने उबाल ली है और ये साबूदाना में अच्छे से मिक्स कर लेना। आप इसको कस के भी आलू को डाल सकती हैं, लेकिन जब आलू गरम-गरम होती है तो उसको हम आसानी से मिक्स हो जाती है ये साबूदाना के साथ। और ऐसे गोल गोल शेप में जैसा शेप चाहें वैसे बना सकती हैं। और इस तरीके से तैयार करके आप एक दिन पहले भी बना सकती हैं, कोई गेस्ट आए तो उसके लिए तैयार करके रख सकती हैं आप, ख़राब नहीं होते हैं। और ठंड के मौसम में तो एक हफ्ते तक वैसे भी चीज़ें ख़राब नहीं होती हैं, आप बिना फ्रीजर फ्रीज के भी रखी रहे तो कोई दिक्कत नहीं है। तो ये बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं खाने में, इतने स्वादिष्ट लगते हैं कि बार-बार दिल करता है इनको खाने का। मेरे घर में तो सभी लोग पसंद करते हैं, तो इसलिए मैंने सोचा आप लोगों के खातिर मैं ये वीडियो अपलोड करूं ताकि आप लोग भी बनाएं, आसानी से बन जाता है, कोई कठिन कार्य नहीं है। तो मेरे कहने पे आप लोग ज़रूर बनाएं। और ये देखिए, देखने में भी बहुत सुंदर लगते हैं और आसानी से बन भी जाते हैं। आप बस 10-15 मिनट में ये रेडी हो जाते हैं। और बस आलू उबली होनी चाहिए, आलू उबालने में ही टाइम लगता है। तो 2 घंटा पहले जैसे भिगो दिया हमने, रखा हुआ है अपना, आसानी से शाम हुई, शाम के लिए नाश्ते में तैयार कर लिया, चाय के साथ गर्मा गर्म बढ़िया खाइए। तो मेरे घर में सब लोग खाते हैं, आप लोग भी बना बना के खाइए। तो मैंने आप लोगों के खातिर ये वीडियो अपलोड किया है, तो आप लोग बताइएगा कि कैसा लगा मेरा वीडियो, अच्छा लगा कि नहीं। तो जैसा भी लगे आप ज़रूर बताइए कमेंट करके, तो मेरा मोटिवेशन कीजिए, मुझे आगे बढ़ाइए। तो देखते जाइए मेरे चैनल को, और मैं हमेशा वीडियो डालती रहती हूँ और मेरे शॉर्ट भी आते हैं। तो आप लोगों को कैसे लगते हैं ये ज़रूर बताया करिए। तो मुझे भी अच्छा लगता है सुन के कि मैं इतनी मेहनत करती हूँ, आप लोगों के लिए वीडियो डालती हूँ, तो आप लोगों को कैसा लगता है। तो आज मेरे घर में जो है यही sabudana ke Bada बने हैं नाश्ते में। और ठंड बहुत ज़्यादा है, इतनी ठंड है कि कड़ाके वाली ठंड पड़ रही है। तो इसमें तो लगता है बस कोई बना के दे दे गर्मा गर्म, तो बस मज़ा आ जाए खा के। तो आप लोग मेरे वीडियो देखिए, आनंद लीजिए और मज़े कीजिए और गर्मा गर्म सर्व कीजिए, सब लोग खाइए। तो मैं जो है रोज़ नई नई डिशें डालती हूँ। अब भी मैंने गाजर का हलवा भी डाला था, तो आप लोगों ने देखा है। अभी वीडियो मैंने उसका अपलोड नहीं किया है, रखा है मेरे पास, वो भी डालूँगी। तो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मैं सबको शेयर करूं, सबको दिखाऊं कि मैं क्या बनाती हूँ, कैसे बनाती हूँ। तो आप लोग भी इसी तरीके से अपने किचन में जो भी बनाती हैं तो आप लोग भी अपना इसी तरीके से वीडियो अपलोड कर सकती हैं, बना सकती हैं। अगर मेरा सपोर्ट चाहिए तो मैं ज़रूर कर दूंगी और मैं बता दूंगी। वैसे भी नेट पे तो सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, आप उसमें से डाउनलोड करके और सीख सकती हैं किस किस तरह से बनाना है, क्या करना है।
तो मेरे sabudana ke Bada देखने में कैसे लग रहे हैं, खाने में तो अच्छे हैं, लेकिन अब मैं आप लोगों को कैसे खिलाऊं, आप लोग आंखों से खा लीजिए, देख लीजिए। तो बस ये तैयार हो गए हैं। अब ये जा रहे हैं सबको खाने के लिए, मैं नाश्ता देने जा रही हूँ। और ये देखिए बड़े ही सॉफ्ट बने हैं, एकदम तोड़ने से भी ये एकदम सॉफ्ट बने हैं, एकदम कुरकुरे से लगते हैं खाने में, इतने स्वादिष्ट लगते हैं कि बस खाते जाओ खाते जाओ, मज़ा आ जाता है। बस लगता है ख़त्म ही ना हो ये, इतने खाओ ये जगन्नाथ हो जाते हैं। <laughs> जैसे हमारे जगन्नाथ बाबा के <laughs> प्रसाद होता है ना जो ख़त्म नहीं होता, उसी तरीके हमारे घर की चीज़ें होती हैं। तो पता नहीं क्यों मैं रोटियों के शॉर्ट बनाती हूँ तो मेरे घर में भी ऐसा ही होता है। और जब शूट करते हैं तो ख़त्म ही नहीं होती हैं रोटियाँ, आखिर कितनी ज़्यादा रोटियाँ हो जाती हैं। और बनाते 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 थक जाते।